नमस्कार आप देख रहे हैं डीबी लाइब नज़र डालते हैं अंतराश्च जगत की पड़ी खबरों पर यमन के मुकल्ला शहर में फिदाइन हमला, 42 लोगों की मौत, 37 लोग खायल, ISIS ने लिए हमले की जिम्मिदारी पाक की पूर विदेश मंत्री हीना रब्बानी खार का दावा पिछले 60 साथ से देश के बच्चे सीख रहे हैं सिर्फ नफरत, जंग के जर्ये कश्मीर नहीं जीच सकता है पाकिस्तान विदेश मामलो के सलहकार सर्ताज अजीज ने कहा शांतिपुन सम्बंद चाहते हैं लेकिन कश्मीर मुद्दे से नहीं हटेंगे पीछे पाकिस्तान ने कबूला एनसजी में भारत की एंट्री रोकने के लिए पाकपधान मंत्री नवास शरीफ ने 17 देशों को लिखा था खट विदेशी मामलो के सलहकार सर्ताज अजीज ने की पुष्ची दो सितंबर तक मिल जाएगा ब्रिटेन को नए आप पीम सताधारी कंसर्वेटी पार्टी ने की चुनाफ प्रक्रिया शुरू करने की खोशना जन्वत संग्राय में ब्रिटेन के ईउ से अलग हो जाने पर नैतिकता के अधार पर डेविड केमरन ने किया था इस्तीफा देने का एलान विमान मार गिराने के लिए तुर्की ने रूस से मांगी माफी तुर्की के राश्पती तैयब एर्दोगन ने रूस के राश्पती व्लादी मीर पुतिन को लिखा खत तुर्की के खिलाफ लगाए गए रूसी प्रतिवंदों को हटाने का रास्ता हुआ साफ लेडी गागा से मिले दलाई लामा मुलाकात पर चीन ने जताया एतरास कहा ये तिबबत की आजादी को बढ़ावा देना है तो ये थे अंतराश्य जगत की बड़ी खबरे देखते रहें टीबी लाइफ क्योंकि यहां है खबरे लगातार